Welcome to my YouTube channel ScienceTech. हमारे यूट्यूब चैनल ScienceTech पे आपका स्वागत है। आज की इस video में हम पोटेशियम और पोटाश में क्या डिफरेंस होता है इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो what is potash, क्या होता है पोटाश? जो पोटेशियम की जो खाद होती है, पोटेशियम की जो फर्टिलाइजर होती है, उसको ही कभी-कभी पोटाश बोला जाता है। अब हमारे माइंड में एक क्वेश्चन होता है, आता है कि पोटाश वर्ड आया कहाँ से है। पोटेशियम को जब स्टार्टिंग में प्रोडक्शन किया जाता था तो इसको लकड़ी की राख से निकाला जाता था और इसको बड़े-बड़े लोहे के बर्तन में रखकर इसको वाष्पित या वेपोराइज किया जाता था। बड़े-बड़े लोहे के बर्तन को हम पोट बोलते हैं और उसमें लकड़ी की राख को ऐश बोलते हैं, इसलिए पोट और ऐश मिलके पोटाश बना है। तो पोटाश वर्ड की उत्पत्ति इस तरह से भी है, पोट और ऐश से। पोटेशियम जो होता है एक एलिमेंट होता है और इसे मेटल की कैटेगरी में रखा गया है और इसको periodic table में इस ब्लॉक में ग्रुप फर्स्ट ए में रखते हैं। इसमें ग्रुप फर्स्ट ए में लिथि-, hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium और सीजियम और फ्रांसियम आते हैं। यह periodic table है, इसमें ग्रुप फर्स्ट ए में पोटेशियम को इन सब मेटल के साथ रखा गया है। पोटेशियम जो होता है इसका एटॉमिक नंबर जो होता है 19 होता है। इसको के सिंबल से डिनोट किया जाता है और इसका एटॉमिक मास जो होता है 39 होता है। मीन्स इसमें 19 प्रोटॉन पाए जाते हैं, 19 इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं और 20 न्यूट्रॉन होते हैं। एटॉमिक मास मतलब प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को अगर जोड़ देते हैं तो एटॉमिक मास होता है। इसका कलर सिल्वर, चमकदार और ग्रे कलर का होता है, है। यह इतना नरम होता है कि इसको चाकू से काटा जा सकता है और इलेक्ट्रिक का यह कंडक्टर होता है। अब हम बात करते हैं प्रकृति में पोटेशियम। पोटेशियम प्रकृति में कहाँ पाई जाती है? पोटेशियम प्रकृति में व्यापक रूप से पाई जाती है। पोटेशियम क्लोराइड और पोटेशियम सल्फेट जैसे फर्टिलाइजर नेचर में व्यापक रूप से पाए जाते हैं।
सौभाग्य से पृथ्वी में पोटाश के विशाल भंडार हैं, जो आने वाली कई शताब्दियों तक पोषक तत्व की हमारी आवश्यकता को पूरा कर सकते हैं। अब देखेंगे कि पोटेशियम का हेल्थ पे क्या प्रभाव पड़ता है। पोटेशियम मानव स्वास्थ्य के लिए एक आवश्यक महत्वपूर्ण खनिज होता है। चूँकि पोटेशियम जो होता है हमारी बॉडी में कलेक्ट नहीं होता है, इसलिए हमें पोटेशियम युक्त खाद्य पदार्थ को ही खाना चाहिए। जिसका ब्लड प्रेशर ज़्यादा होता है, जिसकी बीपी ज़्यादा होती है, उसको हाई रिच पोटेशियम और लो सोडियम वाला फूड खाना चाहिए। अब हम हेल्थ के बारे में तो देख लिए, अब देखेंगे कि पौधों के लिए पोटेशियम की क्या आवश्यकता होती है। पौधों के स्वास्थ्य के लिए और अच्छी ग्रोथ को बनाए रखने के लिए मिट्टी में पर्याप्त अमाउंट में पोटेशियम का होना जरूरी होता है। जब पोटेशियम की आपूर्ति कम हो जाती है तो पौधों की पैदावार जो होती है कम हो जाती है और उस, उसकी क्वालिटी खराब हो जाती है। कटाई के दौरान पोटेशियम काफ़ी हद तक नष्ट हो जाता है। और पोटेशियम के सोर्स के बारे में बात करेंगे। पोटेशियम के कई सारे उत्कृष्ट सोर्स हैं जिनका उपयोग प्रोडक्शन, हेल्थ, इकोलॉजिकल सिस्टम को बनाए रखने और मिट्टी के पोषक तत्व भंडार को फिर से भरने के लिए किया जा सकता है। यहाँ पे कुछ हाई रिच पोटेशियम के फूड दिया गया है, जिसमें से avocado, banana, potato, spinach, beans, citrus juice और फिश है। इनको खाने से हमारी बॉडी में पर्याप्त मात्रा में पोटेशियम की आपूर्ति हो जाती है। तो इस टाइप के फूड को खाना चाहिए पोटेशियम की कमी को दूर करने के लिए। इसके अलावा कुछ और सोर्स है पोटेशियम के, जैसे पोटेशियम क्लोराइड, ये पौधों के डेवलपमेंट के लिए बहुत आवश्यक पोषक तत्व होता है। पोटेशियम क्लोराइड को आमतौर पर पोटाश का सबसे खर्चीला, सबसे कम खर्चीला सोर्स माना गया है। सेकेंड है पोटेशियम सल्फेट। सभी फसलों को प्रोटीन और एंजाइम विकसित करने के लिए इसकी आवश्यकता हो, होती है। अब नेक्स्ट है potassium nitrate K N O three. सभी अधिक उपज देने वाली फसलों के लिए नाइट्रोजन की प्रचुर आपूर्ति आवश्यक है। अगर आपको हमारा कंटेंट अगर पसंद आया है तो वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें और आपको इस टाइप की और वीडियो देखनी है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें चैनल को and press the bell icon. Thank you.